नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल के Oxiinc Digital Era में मैं MI BHUSHAN आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, सबसे पहले आप सबको मेरे और मेरे समस्त परिवार के तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, आप सभी को पता है और हम सभी को पता है कि होली का त्यौहार भी बुराई पे अच्छाई का जीत का ही एक प्रतीक है। इसी तरीके से हम इस चीज को मान करके चलें कि ऑक्सिंक ग्रुप ऑफ कंपनी में जितनी भी बुराइयां थी, होली में समस्त बुराइयों को होलिका दहन में ही दहन कर दिया जाएगा और उसके बाद वेब जीबी के रूप में एक नया बिजनेस स्टार्टअप होने वाला है। अब दोस्तों, मेरा मोटिव क्या है वीडियो बनाने का, वो मैं बता रहा हूं। देखिए, अब तक मैंने जितनी भी वीडियो बनाई है, जितने भी इंफॉर्मेशंस आपको दिए हैं, उसमें आपने देखा होगा कि जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिलते हैं, कहीं ना कहीं एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन होने के बाद ही वीडियो के रूप में कन्वर्ट होकर के आप सब तक पहुंचती है। तो कल मेरी सीएमडी सर से बात हुई थी, ठीक है, और उसी के बेस पे ये मैं वीडियो बना रहा हूं। देखिए, होली का जो भी जितना दिन का फेस्टिवल चल रहा है, इसके जस्ट बाद यानी 20 तारीख तक का जो हमने एक बार टेलीग्राम ग्रुप में भी टाइमलाइन दिया था, जो लोग अभी तक टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, Oxiinc Digital Era के नाम से है, ठीक है। वहां पे आपको ऑक्सिंक से रिलेटेड, अब ऑक्सिंक को कल से पीछे छोड़िए, वेब जीबी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन हैं वो ग्रुप में आपको प्रॉपर वे में टाइम टू टाइम मिलता रहेगा, ठीक है। अब अभी का इंफॉर्मेशन क्या है, बस एक छोटा सा इंफॉर्मेशन है, कुछ ज्यादा बड़ा इंफॉर्मेशन नहीं है। इंफॉर्मेशन ये है कि एंड ऑफ मार्च 20 तारीख के बाद बहुत सारे ऐसे एक्टिविटीज हैं जो चतुरबाई डॉट कॉम पे भी, वेब जीबी के भी पोर्टल पे, और हो सकता है कि बीएम कॉइन के भी पोर्टल पे स्टार्ट हो जाएंगे। जी हाँ, सही सुना आपने। इसके बाद फाइनेंशियल ईयर खत्म होते ही, अर्थात पूरा एंड ऑफ मार्च समझ लीजिए, एंड ऑफ मार्च होते ही जिस चीज का इंतजार आपको कई एक महीनों से नहीं बल्कि बरसों से है, उसकी इंतजार की घड़ी I think समाप्त हो जाएगी, जैसा कि मुझे इंफॉर्मेशन है। और जो इंफॉर्मेशन मेरे पास है वही इंफॉर्मेशन को मैं एज अ नॉलेज के बेस पे, जानकारी के आधार पे अपने वीडियो के माध्यम से आप सबों तक प्रोवाइड कराने का काम करता हूं। डिस्क्रिप्शन में मैं पहले से भी लिख रखा हूं और आज भी कह रहा हूं, डिस्क्लेमर भी मेरा चलता है कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं, किसी तरीके का इन्वेस्टमेंट के लिए मैं अपने तरफ से कभी नहीं कह सकता किसी को, ठीक है।
आप 18 साल प्लस के हैं, आप अपनी स्वेच्छा से कुछ भी कर सकते हैं। मैं एक प्रचारक के रूप में जो मुझे समझ में आता है वही चीजें आप लोगों तक शेयर करने की कोशिश करता हूं। क्लियर है? आज का सिनेरियो यही है कि आप लोग टेंशन ना लें, होली की शुभकामनाएं आप लोगों के साथ है और इस होली के बाद ऑक्सिंग का गुड न्यूज मिलने वाला है, आप लोगों को एग्जैक्टली सब, सब, सब कुछ समझ में आ जाएगा। इसके बाद मैंने सवाल ये भी किया था कि सर जूम मीटिंग को लेकर के या फिर किसी तरीके का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर मीटिंग को लेकर के आपका क्या ख्याल है। उन्होंने कहा कि देखिए अभी अगर मैं किसी तरीके का मीटिंग करता हूं बिना सब कुछ ठीक किए हुए तो सवाल वही आएगा कि इतने साल से कर क्या रहे हैं, लेकिन वही चीजों को मैं अगर प्रॉपर वे में सारी चीजें ठीक कर करके वापस आऊंगा तो फिर जो भी सवाल होंगे उस समय मैं एग्जैक्ट उनको जवाब दे सकता हूं कि मैं क्यों इतना लेट कर रहा था। तो कुल मिलाकर के ओवरऑल देखा जाए तो फाइनेंशियल ईयर खत्म होते ही मेरे ख्याल से आप एक एग्जैक्ट मैं डेट नहीं बताऊंगा, लेकिन एंड ऑफ मार्च, मार्च खत्म होते ही अगला जो भी आ रहा है उस डेट में आप लोगों को सब कुछ स्पष्ट वे में सब कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो यही इंफॉर्मेशन थी। ऐसा नहीं है कि मैं जब भी मेरी बात होती है सीएमडी सर से तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों का जो सवाल है वहां तक नहीं जाती है, हर एक बंदे का एक एक क्यूरीज वहां तक जाती है, हर चीज का सवाल वहां तक जाता है। अब जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिलता है, मुझे लगता है कि टेलीग्राम ग्रुप में आप लोगों को शेयर करना चाहिए, यूट्यूब पे वीडियो के रूप में आप लोगों को शेयर करना चाहिए। अरे एक कहावत है, जब इतना हम लोग पेशेंस रख लिए तो थोड़ा सा में क्या जाता है। और इससे रफ रफ कहावत है, हमारे यहाँ भी बहुत सारे लोग रफली बोल भी देते हैं कि हाथी निकल गया था पूंछ अटका हुआ था। अब ये तो पॉसिबल नहीं है, पूरा हाथी का उतना बड़ा शरीर बाहर आ जाएगा और पूंछ लटक जाएगा। तीसरी कहावत क्या है कि पूरा खीरा खा लिए तो मुधी तीता करना क्या, जब इतने दिन तक रुक लिए तो फिर इतना समय क्या दिक्कत पड़ी है, पूरा खीरा खा के कहें कि लास्ट वाला तीता है तो हर कोई बोलेगा यार ये ये कौन सा एग्जाम्पल हो गया। तो जब हम इतनी सारी चीजें झेल लिया है, लॉकडाउन झेल लिया, डबल लॉकडाउन झेल लिया, ट्रिपल लॉकडाउन झेल लिया, इतनी सारी चीजें झेल लिया, तो अब ये मार्च क्या है, फाइनेंशियल एरिया। तो बुद्धिजीवी टाइप के जितने भी लोग हैं, मैं भी बुद्धिजीवी नहीं हूं, लेकिन इतना मुझे भी पता है कि फाइनेंशियल ईयर में बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो पेंडिंग पे होते हैं। सपोज करिए कि मैं किसी सिस्टम को स्टार्ट कर रहा हूं, जैसे मेरा खाता बही का ही देख लिया जाए तो फाइनेंशियल ईयर के बाद सारा चीज क्लोज हो जाता है और फिर से एक नया स्टार्टअप होता है। तो पुराने सिस्टम का बर्डन किसी के ऊपर डालने से अच्छा है कि कोई नया सिस्टम स्टार्ट हो रहा है तो नए तरीके से ही हो। ठीक है, तो मेरे ख्याल से एंड ऑफ मार्च आपको वेब जीबी पे भी, चतुर्भाई डॉट कॉम पे भी और बीएम कॉइन तीनों के पार्ट पे भी चीजें चलना स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद मैंने सवाल किया था सेटलमेंट को लेकर के, आईडी सेटलमेंट को लेकर के, तो उन्होंने कहा कि एक साइड इधर इसको जैसे ही हम स्टार्टअप करेंगे इसके बाद हम आईडी का भी सेटलमेंट तुरंत के तुरंत करना स्टार्ट करेंगे, ताकि जितना जल्द से जल्द हम सेटलमेंट करके जिनका जो भी कुछ है हिसाब बकाया जो भी है जैसे भी होगा उस समय के सिचुएशन के अनुसार मैं उनका क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो यही इंफॉर्मेशन है, इससे ज्यादा कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। जब तक इंफॉर्मेशन नहीं होगी वीडियो नहीं बनाऊंगा। आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि जब तक एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन नहीं होगा वीडियो नहीं बनाऊंगा। अगर इसी वीडियो से आपको उम्मीद की एक किरण नजर आई तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कमेंट सेक्शन ऑन है, जिसको जो बोलना है बोलते ही हैं, किसी को रोक तो नहीं सकते ना। लेकिन हाँ, इतना कहेंगे कि थोड़ा सा अपना बुद्धि और विवेक का भी इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो यूक्रेन वाली हाल हो जाएगी। आज देखिए यूक्रेन का जो हाल है वो क्या है, अपना बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल ना करने की वजह से हाल है। देखिए किसी भी सिस्टम में अपने पड़ोसियों से रिलेशन ठीक रखिएगा भैया, क्योंकि कल के डेट में मैं, मैं आपको यहां पे कुछ करने नहीं आऊंगा, ना मैं आऊंगा और ना लोग दूर से आएंगे, आपका पड़ोसी ही आपको मदद करेगा। क्लियर है? जो भी करेगा आपका पड़ोसी ही आपको मदद करेगा। तो इसीलिए पड़ोसियों से कम से कम रिलेशनशिप सही रखिए और तीसरे के कहने पे कुछ भी ना करिए। आज यूक्रेन का हाल जो है ना वो अमेरिका के कहने पे है। स्पष्ट वे में आप लोग भी बुद्धिजीवी हैं, अमेरिका उसका दिया और उसके बाद आराम से बैठा हुआ है। अब देखो क्या करेगा, भट्टी में तो पूरा यूक्रेन झुक गया ना। तो इसीलिए किसी के बहकावे में, किसी के कहने पे, किसी के कान भरने पे नहीं आइए। आपके पास अपना विवेक भी होना चाहिए, उसके बेस पे काम करिए, ठीक है। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि मेरे बहकावे पे भी आइए, मैं बहका भी नहीं रहा हूं, जो इन्फॉर्मेशन है दे रहा हूं। अब बाकी 18 साल प्लस के आप हैं, खुद ही इस्तेमाल कर लीजिए, फिर विश्वास करिए, है ना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।